हरियाणा के प्रसिद्ध सिंगर और कलाकार masoom Sharma के भाई के घर घुसकर हथियारबंद लोगों ने गालियां दी। मासूम और उनके परिवार को जान से मा'रने की ध'मकी दी। इस दौरान आरोपी हवा में पिस्तौल लहराते हुए बाहर निकल गए और बाहर जाकर फायर किया। मामले में मासूम की भाभी निशा की शिकायत पर पुलिस ने भिवानी जिले के गांव खरक निवासी केहर खरकिया समेत 50 से ज्यादा लोगों के खिलाफ विभिन्न धाराओं में केस दर्ज किया है। हरियाणवी सिंगर मासूम जींद जिले से हैं। Julana के ब्राह्मणवास गांव में masoom Sharma और भाई विकास शर्मा का घर है। विकास की पत्नी निशा ने पुलिस को दी शिकायत में बताया कि बुधवार शाम साढ़े पांच बजे के करीब वह घर पर थी। उसी समय घर के अंदर पांच लोग घुस आए, जिनमें से तीन के हाथ में पिस्तौल थी। दो लोगों ने हाथ में डंडे लिए हुए थे। आते ही आरोपियों ने गंदी गालियां देनी शुरू कर दी और पूछा कि masoom Sharma कहां पर है। इस दौरान आरोपियों ने masoom Sharma को जान से मा'रने की ध'मकी दी, जिसके बाद आरोपी हवा में पिस्तौल लहराते हुए घर से बाहर निकल गए। घर के बाहर पहुंचते ही आरोपियों ने हवा में फायर भी किया। उसने अपने देवर दीपक को घटना के बारे में बताया तो दीपक ऑफिस की तरफ गया। वहां भी पंद्रह से बीस गाड़ियों में हथियारों से लैस लोग थे। तभी डायल 112 पर फोन कर पुलिस को घटना की जानकारी दी। पुलिस के मौके पर पहुंचने से पहले सभी हमलावर वहां से जा चुके थे। घटना से परिवार के लोगों में दहशत का माहौल है। masoom Sharma को 10 महीने पहले भी फोन पर जान से मा'रने की ध'मकी मिल चुकी है। उनको दो अलग अलग नंबरों से कॉल कर धमकाया गया था। इस दौरान कॉलर ने खुद को सुमित मलिक भैंसवाल बताते हुए गाली गलौज की थी। इस दौरान मासूम ने कॉल काट दिया, जिसके कुछ समय बाद ही दूसरे नंबर से व्हाट्सएप कॉल की गई और सुमित ने गैंग का नाम लेते हुए धमकाया। 16 मार्च 2021 को भी masoom Sharma और उनके परिवार को जान से मा'रने की ध'मकी दी गई थी। ध'मकी देने वाला जींद जिले के ही जलालपुर खुर्द गांव का रहने वाला था, जिसके बाद उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। उस दौरान पूछताछ में पता चला था कि गुरुग्राम की एक युवती के कहने पर उसने masoom Sharma को ध'मकी दी थी।